बात आपको बता दूँ कि अगर आप अपने आप को बंगाली या गुजराती या बिहारी या पंजाबी या हरियाणवी या मलयाली समझकर बड़ा मान करते हैं तो आप ये बंद कर दीजिए। अगर आप भारतीय जनता पार्टी का शासन चाहते हैं, अगर आप भारतीय जनता पार्टी को वोट देते आए हैं तो आपको ये भूलना पड़ेगा कि आप किसी अलग प्रांत से आए हैं, आपका गोत्र क्या है, आप किस आ, किस क्षेत्र से आते हैं। आपको केवल ये याद रखना होगा कि एक नेता, एक नारा, एक विचारधारा। और ये तानाशाही को तो जन्म देता ही है, परंतु इसके साथ साथ ये संघीय ढांचा जो हमारे भारत देश का है, यहाँ की जो विभिन्नता में अनेकता है और एकता है, उसको समाप्त करने की दिशा में एक कदम है। मैं नहीं कह रही हूँ, भाजपाइयों के गांधी गोलवालकर ने कहा था आज़ादी के 14 वर्ष बाद 1961 में जब राष्ट्रीय एकता परिषद का पहला अधिवेशन हुआ और उन्होंने अपना संदेश भेजा, उस संदेश में उन्होंने क्या लिखा था मैं ये पढ़कर आपको सुनाती हूँ। आज की संघात्मक राज्य पद्धति पृथकता की भावनाओं का निर्माण तथा पोषण करने वाली, एक राष्ट्र भाव के सत्य को एक प्रकार से अमान्य करने वाली एवं विच्छेद करने वाली है। इसको जड़ से ही हटाकर तदनुसार संविधान शुद्ध कर एकात्मक शासन प्रस्थापित हो। इसका क्या मतलब हुआ? वे ये कहना चाहते थे और ये चाहते हैं भाजपाई कि देश का जो संघात्मक ढांचा है वो अलग-अलग राज्यों के लोगों के अलग-अलग भावनाओं को भी जन्म देता है, उनको बहुत मजबूत करता है। इसलिए उसको खत्म करने के लिए, उसको पोषित ना होने देने के लिए एक राष्ट्र भाव का निर्माण होना चाहिए। इसके लिए अलग-अलग राज्यों को समाप्त कर देना चाहिए और एक देश बनाया जाना चाहिए। इसको जड़ से हटाने की बात करी उन्होंने, क्योंकि उनका मानना है कि देश में एकात्मक शासन हो, एक व्यक्ति का शासन, तानाशाह। आपको मंजूर है?